हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। चलिए एक आज शानदार क्लास की शुरुआत करते हैं। और यहाँ पर जितने भी हाई स्कूल वाले और कक्षा बारह वाले जितने भी छात्र व छात्राएं हैं, आपको अगर numerical से डर लगता है तो आज की क्लास में सारा डर भगाने वाले हैं। यस मेरे भाई, आज तो सारे क्वेश्चन का एक एक करके पोस्टमार्टम हम इस क्लास में करने वाले हैं। ठीक, चलिए देखते हैं, क्योंकि हमने वैद्युत धारा के चैप्टर को पूरी तरह से कवर कर लिया था दोस्तों, लेकिन उसके बाद कुछ तैयारी वाली क्लास को भी लगाना पड़ गया था। लेकिन अब हम फिर से अपना जहां पर छोड़े थे वहीं से शुरू करते हैं, क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। ठीक, देखिए वहां पर हमने विद्युत धारा वाले चैप्टर में देखा था दोस्तों, पूरा part one, part two, part three और पार्ट फोर, चार पार्ट में हमने पूरे वैद्युत धारा के चैप्टर को कवर किया था। तो यदि आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में वीडियो पड़ी है, जाकर के देख लीजिए। उसके बाद आज numericals, और ऐसा शानदार तरीके से बताएंगे मेरे भाई कि आपको numerical से जो डर लगता है ना, क्योंकि बच्चों के अक्सर यही भी उनके ये हमेशा समस्या होती है इस चीज़ों में कि अक्सर सर कि हमें numericals बहुत परेशान करते हैं, कैसे हम हाई स्कूल और इंटर में अच्छे मार्क गेन करें। तो डोंट वरी मेरे भाई, एक एक चीज़ को आपको यहाँ पर बताएंगे, एक एक क्वेश्चन की खोपड़ी में छेद करने वाले हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं, पहले एक बेसिक से थोड़ा छोटे, देखिए ये किस पर, अगर आप देखें ये रेजिस्टेंस प्रतिरोधों का, यहाँ पे देखिए ये प्रतिरोध हैं और इसमें विभव अर्थात ये सेल विद्युत वाहक बल की बात करें ये, और उसके बाद धारा, इन सभी चीज़ों की बात हो रही है। तो प्रतिरोधों में देखो इन चैप्टर को लगाने से पहले मेरे भाई ये क्वेश्चन जो होते हैं हमेशा प्रतिरोधों के संयोजन पर आधारित होते हैं। प्रतिरोधों का संयोजन ही आप जान जाएंगे तो अपने आप प्रतिरोधों का संयोजन और एक ओम का नियम, इन्हीं के कॉम्बिनेशन से ये सारे क्वेश्चन आसानी से सेकंडों में या मिनटों में हम लगा देंगे। ठीक, चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर दिया गया है कि तीन प्रतिरोध दस ओम, छः ओम, चार ओम, ये श्रेणी क्रम। देखिए भाई श्रेणी क्रम क्या होता है, हमने बताया कि एक प्रतिरोध का दूसरा सिरा दूसरे वाले प्रतिरोध के पहले सिरे से, क्योंकि अगर हम इनको देखें भाई ये सबका क्या है, यही तो इनके ज्वाइनिंग पार्ट होता है। इस प्रतिरोध का दूसरा सिरा ये हो गया, दूसरे वाले प्रतिरोध का पहला सिरा हुआ, तो ये जुड़, इसी तरह से जुड़ते कितने भी प्रतिरोध जुड़ जाएं वो सभी क्या होंगे, सीरीज ही होंगे। ठीक, और उसके बाद यहाँ पे बैटरी जो है इसका विद्युत वाहक बल दस वोल्ट दिया गया है। तो कह रहा है कि क्वेश्चन है इसमें कि पूरे परिपथ का तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करो और यहाँ पे धारा, तो हम कहेंगे भाई डोंट वरी, हम आराम से निकाल के देखते हैं। ठीक, तो देखिए सबसे पहले प्रतिरोध निकालने के पहले हमने यही बताया एक एक चीज़ आराम से हम देखते हैं भाई ये दस ओम है, उसके बाद are to यहाँ पर हम मान लेते हैं छः ओम, और उसके बाद आर थ्री यहाँ पर हम मान लेते हैं चार ओम। अब आप लोग बताइए, अगर हम आपसे पूछेंगे कि किस क्रम में है तो बोलेंगे कि ये क्या है, श्रेणी क्रम में, ठीक। तो श्रेणी क्रम में फार्मूला होता है मेरे भाई आर बराबर क्या होता है, R one plus R two plus R three. इसी तरह से अर्थात कितने भी प्रतिरोध हों हम ऐसे आर फोर आर फाइव करके जोड़ते चले जाएंगे। तो जो तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे आर बराबर कितना, दस प्लस छः प्लस यहाँ पे चार, तो यहाँ पे अगर हम देख सकते हैं दस छः सोलह चार बीस, तो बीस ओम। ये क्या आ गया, तुल्य प्रतिरोध। तुल्य प्रतिरोध कितना आ गया, बीस ओम। तो एक आंसर हमारा ये हो जाएगा, ठीक। और दूसरा यहाँ पे हम बात करें, जो दूसरा पूछ रहा है इसी में का दूसरा है, पूछ रहा है कि तो परिपथ की धारा क्या होगी, तो हम कहेंगे don't worry भाई, हम आराम से निकाल के देते हैं। तो धारा का मान देखिए, ओम का नियम, यहाँ से सारी चीज़ों को हम फिर से एक बार कवर कर लेंगे। I बराबर V अपान आर या V बराबर I इंटू आर, ओम का नियम याद करिए, क्या बताए थे ओम के नियम में बताए थे कि यदि चालक की भौतिक अवस्था को ना बदला जाए, ठीक, चालक की भौतिक अवस्था को ना बदला जाए तो चालक के सिरों के बीच लगा विभवांतर, उसमें बहने वाली धारा का जो अनुपात होता है कांस्टेंट नियत होता है, और यही क्या होता है, रेजिस्टेंस होता है। तो यही ओम का नियम। तो ओम के नियम से हम धारा निकाल सकते हैं। यहाँ से हम देखेंगे I बराबर V का मान तो ये दे रखा है भाई साहब, V का मान दे रखा है 10 वोल्ट, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा 10 वोल्ट, और R का मान अभी हमने निकाला 20 ओम, तो यहाँ से हम काट सकते हैं वन से वन, जीरो से जीरो गए, वन अपॉइंट टू बोले तो कितना, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर, ठीक, क्योंकि आधा का मतलब क्या होता है जीरो दशमलव पाँच, तो यहाँ से आई का मान कितना आ गया, जीरो दशमलव पाँच एम्पियर आ गया, ठीक। उम्मीद करता हूं कि दोस्तों ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। हाँ, अगर समझ में नहीं आता है तो वीडियो को आप बार-बार देख सकते हैं, या फिर हमें कमेंट करके बताइए सर प्रॉब्लम हो रही है। मेरे भाई ये मैं आपसे वादा करता हूं कि आप कितने भी वीक हैं, मैं आपको समझाऊंगा न्यूमेरिकल्स किस तरह से लगाना है, और एक भी न्यूमेरिकल्स अगर एग्जाम में छूटते हैं तब मुझसे आप कहिए कि सर यहाँ से क्वेश्चन नहीं समझ में आया, ठीक। पहले आप इसको, इस वाले सॉल्यूशन को स्क्रीनशॉट कर लीजिए, फिर हम दूसरा देखते हैं। चलिए अब दूसरा यहाँ से देखते हैं। इसमें ए व बी के बीच यहाँ पे विद्युत वाहक बल लगा है, यहाँ पे सिक्स वोल्टेज का। उसके बाद इसमें एक प्रतिरोध यहाँ पे तीन ओम का, एक प्रतिरोध एक, और ये दो प्रतिरोध दो दो ओम के दिखाई दे रहे हैं। तो क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि ए व बी के बीच के तुल्य प्रतिरोध निकालना है, तो कोई दिक्कत नहीं। फिर कह रहा है कि इस परिपथ में कितनी धारा बह रही, उस धारा का मान बताइए, ठीक। और उसके बाद कह रहा है कि तीन ओम के प्रतिरोध के सिरों पर कितना विभवांतर लगेगा। देखिए इसको लगाने से पहले क्या करते हैं, क्वेश्चन को देखिए शुरू कहाँ, अक्सर बच्चे कहते हैं कि सर समझ में नहीं आता शुरू कहाँ से करें। अरे भाई शुरू कहाँ से करना है भाई, ऐसे हम तो कुछ शुरुआत नहीं करते। सबसे पहले हम इसको देखेंगे, ठीक, क्या करिए, इसको देखेंगे तो ए व बी के बीच तुल्य प्रतिरोध निकालने से पहले इसको देखते हैं, क्योंकि ये तो इजी था। अब इसमें देखिए लेवल वाइज, इसीलिए लेवल से यहाँ पे लेवल अब अप होगा धीरे धीरे। तो अगर हम बात करें ये दोनों किस क्रम में हैं, तो मेरे भाई हमने बताया था यदि दो या दो से अधिक या कई बहुत सारे प्रतिरोधों का एक सिरा एक बिंदु से जुड़ जाए और इनका दूसरा सिरा किसी दूसरे बिंदु से जुड़ जाए, ठीक भाई, इन दोनों प्रतिरोधों का एक सिरा यहाँ से जुड़ रहा है, इन्हीं प्र, दोनों प्रतिरोधों का दूसरा सिरा यहाँ से जुड़ रहा है, तो कह रहा है तो यहाँ से ये किस क्रम में होगा, समांतर क्रम में होगा। अब हमें समांतर क्रम का सूत्र लिखना पड़ेगा, जो दो ओम है तथा दो ओम किस क्रम में है भाई साहब, ये है समांतर क्रम में, ठीक, समांतर क्रम में है। तो क्या करना है, दोनों को आराम से हम यहाँ समांतर क्रम में निकालेंगे तो वन अपान आर बराबर one upon R R one plus one upon R two, इसी के बेस पे करेंगे, ठीक। तो वन अपान आर वन दो ही प्रतिरोध हैं, तो एक बटे दो प्लस एक बटे दो, यहाँ से देखिए बेस इसका क्या है, हर, ठीक, हर समान है तो हम ये हो जाएगा और ऊपर एक एक दो हो जाएगा, तो कट के कितना आएगा, एक ओम। ये इंटर सॉरी यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस आ गया। इसका मान देखिए, अब क्वेश्चन में क्या हो, थोड़ा बदलाव हो गया ना। ये क्वेश्चन देखिए यहाँ से देखिए, एक एक चीज़ों को आप आसान से समझिए, आपको यहाँ से डर लगेगा ही नहीं भाई। क्वेश्चन तो कहेगा ये तो खतरनाक बंदा है, मेरा पोस्टमार्टम करके चला गया, ठीक। तो हम भी कहेंगे यस, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो देखिए अब तो एक हो गया। अब देखिए आपके दिमाग में अब एकदम सिंपल तरीके से लग रहा है कि ये वाला, ये वाला और ये वाला प्रतिरोध, ये तीनों प्रतिरोध किस क्रम में हैं, तो ये तीनों प्रतिरोध क्या है, श्रेणी क्रम में, क्योंकि इस प्रतिरोध का ये सिरा इस वाले प्रतिरोध के पहले सिरे से, इसका दूसरा सिरा इसके पहले सिरे से, ये तीनों अब किस क्रम में दिखाई पड़ रहे हैं, श्रेणी में। तो अब हम लिख देंगे कि तीन ओम, उसके बाद एक ओम तथा यहाँ एक ओम जो और निकाले भी ये, ठीक, ये किस क्रम में हो गए, तो अब ये हो गए श्रेणी क्रम, ठीक, ये श्रेणी क्रम में हो गए। तो हम निकालेंगे r बराबर R one plus R two plus R three अर्थात तीन प्लस एक प्लस एक, तो मिलकर के चार ओम, ये चार ओम आ गया इस पूरे प्रतिरोध में, अर्थात इसके बीच, ठीक। तो डायरेक्टली हम निकाल सकते थे, यहाँ से r का मान निकल गया, ठीक, तो यहाँ से हो गया r बराबर चार ओम। ए व बी के बीच के बीच का विभवांतर, सॉरी जो तुल्य प्रतिरोध है वो निकल गया चार ओम, ठीक, चार ओम। वो एक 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 मिनट भाई, तीन दो पाँच कहाँ से चार हो रहे हैं, गर्मी में दिमाग भी हमारा लगता है ख़राब हो गया, ठीक। देखिए क्या होगा, तीन एक चार एक पाँच, क्योंकि तीन है ये ऑलरेडी है, ये एक है और ये एक अभी निकाले तो तीन दो पाँच ओम। अब देखिए भाई साहब दूसरा पूछ रहा है कि परिपथ की धारा क्या होगी, तो क्या होगा, तो I बराबर V अपान आर ओम के नियम से, ठीक, ये ओम का नियम है, ओम के नियम से निकालेंगे तो I बराबर V का मान कितना है, V का मान दिया है छः वोल्ट और धारा भी कितना निकाला पाँच ठीक। तो इसको अगर इसको हम भाग लगाएंगे तो बारह पंजे साठ अर्थात पाँच एक कम पाँच एक बार जाएगा, उसके बाद हासिल लगेगा तो कितना हो जाएगा दस, पाँच दूनी दस, इतना एम्पियर क्या हो जाएगा, धारा हो जाएगा 1.2 एम्पियर। अब तीसरा पूछ रहा है कि तीन ओम के प्रतिरोध के सिरे पर कितना विभवांतर लगेगा, अर्थात इस वाले प्रतिरोध पे कितना विभव लगेगा। तो V बराबर I into R. अब देखिए कह रहे हैं कि यहाँ से, क्योंकि यही फार्मूला आप घुमा फिरा के चाहे जितना, भाई ये तिर्यक गुणा करेंगे, V बराबर I into R, I बराबर V अपान आर या R बराबर V अपान I, ये तीन तरीके से हम लिख सकते हैं। तो ये हो जाता है V बराबर I into R, तो V बराबर यहाँ से हो जाएगा, इधर ही देख लेते हैं, V बराबर I का मान तो निकाल लिए हैं 1.2 एम्पियर, उसके बाद R, R का मान मतलब यही जो आर थ्री यहाँ पे, ठीक, आर थ्री अर्थात तीसरा प्रतिरोध या तीन ओम प्रतिरोध, तो यहाँ से कितना हो जाएगा तीन, तो यहाँ पे कि बारह तीन छत्तीस अर्थात थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट का कितना क्या आ जाएगा विभव। ठीक, उम्मीद करता हूँ कि ये आराम से आपके दिमाग में घुस गया होगा। ठीक, तो अगर मज़ा आ रहा है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि इतना पसीना निकाल रहे हैं आपके लिए तो इतना तो कर ही सकते हैं। चलिए आप पहले इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, फिर आगे देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, जो तीसरा क्वेश्चन यहाँ से बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन लिए हैं दोस्तों। यहाँ पे class 10 में अगर बात करें तो ये लगभग सात नंबर में ये क्वेश्चन आता है, ठीक। और क्वेश्चन की बात करें तो ये आप मिनटों में लगा देंगे मेरे भाई, ठीक। यहाँ पर देखते हैं, इसमें कहना है कि आपको इसमें क्या करना है, इंटरनल, ठीक, आंतरिक प्रतिरोध अर्थात इंटरनल रेजिस्टेंस आर का मान, स्मॉल are का मान फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर चलिए हम देखते हैं। देखिए हमने यही बताया ना कि आप दिमाग से सारा भ्रम निकाल दीजिए। इस टाइप के क्वेश्चन में आप सबसे पहले किसको पकड़िए, प्रतिरोध को, कि भाई साहब हम आपको पकड़ रहे हैं, ठीक, क्योंकि जब इसको पकड़ोगे तो ये सारा चीज उगल देगा। क्यों? क्योंकि ये सभी चीज़ों को आसान कर देगा। यहीं से भाई इसको हम अगर सबसे पहले हल कर लेते हैं तो ये तो अपने आप आराम से लग जाएंगे, ठीक, क्योंकि हम पहले से यहाँ पे शुरू से आपको बताते चले आए हैं कि सबसे पहले जो समांतर क्रम में दिखाई देता है, देखिए जब समांतर क्रम श्रेणी क्रम में दोनों प्रतिरोध हों तो सबसे पहले आप समांतर क्रम वाले को देखिए, उसको छोटा करिए, ठीक, क्योंकि उसके तुल्य प्रतिरोध का मान निकालेंगे तो वो सीरीज में हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, तब हम आराम से टोटल आर का मान निकाल लेंगे। तो सबसे पहले देखिए, अब देखिए भाई इसके दोनों सिरे यहाँ पे, इन दोनों प्रतिरोधों के क्या है, एक सिरे किसी एक बिंदु से और दूसरे सिरे दूसरे बिंदु से जुड़ रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, अर्थात ये क्या है, यहाँ पे हम कह सकते हैं सिक्स ओम तथा यहाँ पे सिक्स ओम, ये क्या है, समांतर क्रम में है, ठीक।
ये क्या है, समांतर क्रम। अगर किसी को नहीं समझ समझ में आता है भाई समांतर क्रम श्रेणी क्रम, तो बार बार आपसे कह रहे हैं कि वीडियो क्या कहे, आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें चार वीडियो को एक प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट बना करके हमने डाल दिया है। वो पूरे प्रतिरोध वाले चैप्टर में अर्थात धारा वाले चैप्टर में पूरी तरह से इन सभी चीज़ों को समझाया है, तब न्यूमेरिकल्स आप लगाइए। ठीक, देखिए ये क्या है, समांतर क्रम में है ये दोनों, तो समांतर क्रम के लिए फार्मूला हम यहाँ से वन अपान आर बराबर करेंगे तो वन अपान आर वन, ठीक, plus one upon R two. ये देखिए बार बार आपको इसलिए लिख रहे हैं ताकि यहाँ से चीज़ें आपको आसानी से समझ में आ जाएं। तो यहाँ से वन अपान आर बराबर क्या हो जाएगा, one upon six plus one upon six. यहाँ से देखें हम तो वन अपान आर बराबर कितना हो जाएगा, इसका बेस समान है आधार, ये क्या है, हर समान है, ऊपर एक एक दो, तो दो तीन छः, ठीक। तो यहाँ से जो आर का मान आ गया एक बटे तीन आ गया, वन अपान आर बराबर एक बटे यहाँ पे तीन, तो यहाँ से आर बराबर क्या हो जाएगा, तीन ओम, ठीक, क्योंकि वन अपान आर बराबर वन अपान थ्री है, तो जब इसको ऊपर ले जाएंगे या हम कह सकते हैं इसका गुणा कराएंगे तो आर ये एक में गुणा होगा, ये तीन का एक में, तो आर का मान तीन ओम, ये निकल के आया आर का मान, ठीक। अब कह रहा है कि परिपथ की धारा हमें चाहिए, तो देखिए धारा के लिए जो फार्मूला होता है वो आई बराबर E upon R plus R, ठीक, जाके देख लीजिए वीडियो में भी इसके लिए बताया है अच्छे से। आई बराबर E upon R plus R, जहाँ पे ई क्या है, इसी को कहते हैं भाई विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल। आर क्या है, परिपथ का बाह्य प्रतिरोध, आर स्मॉल आर क्या है, ये इंटरनल, ठीक। तो यहाँ से हम देखेंगे तो आई बराबर क्या हो जाएगा, ई का मान दिया है दो वोल्ट, उसके बाद जो आर का मान दिया है इसका भी हमने निकाला तीन, और प्लस यहाँ पे मान स्मॉल आर का मान तो स्मॉल आर ही है, और यस I का मान भी दिया है, आई का मान हम देख लेते हैं डायरेक्टली रख के, आई का मान दिया है जीरो दशमलव पाँच, ठीक, ये दिया है। अब यहाँ से देखते हैं इसको कैसे हल करेंगे, तो इसको देखते हैं, इसका गुणा जब इसमें करेंगे तो तीन पंजे कितना हो जाएगा, पंद्रह, ठीक, एक अंक पे दशमलव है, दशमलव लगा दिया। अब उसके बाद प्लस इसका गुणा, देखिए इसका गुणा इसमें हो गया, अब इसका गुणा इसमें होगा तो यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव आर, ठीक, बराबर यहाँ से दो एक का यहाँ पे दो आ गया, ठीक। अब उसके बाद क्या हो जाएगा, देखिए इसको उधर भेज दिए, यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव आर बराबर, जब इसको उधर भेज देंगे तो ये दो माइनस का एक दशमलव पाँच चला जाएगा। फिर हम निकालेंगे जीरो पॉइंट फाइव आर बराबर, भाई दो में से डेढ़ घटाओ कितना होगा, आधा, ठीक, अर्थात जीरो पॉइंट फाइव ही बचेगा। तो ठीक है, इसको हम इससे काट देंगे तो जो आर का मान निकल के आया वो निकल के आया एक ओम। ठीक, यहाँ से देख सकते हैं बहुत ही हम सरल तरीके, ये तो आपको बताने के लिए इतना लेंदी कर दिए हैं, बाकी भाई साहब इसका आंसर तो आप सेकेंडों में निकाल सकते थे डायरेक्टली यहीं से रख के तुरंत ही सेकेंडों में। इसके लिए कैलकुलेशन आपको फास्ट करना होगा। देखिए कभी कभार बच्चों में ये क्या होता है कि दशमलव कब आगे करते हैं, घात कैसे होता है, घात कब बढ़ जाती है, कब घट जाती है, दशमलव कैसे आगे कर देते हैं, कैसे पीछे कर, तो इसके लिए भी आपको वीडियो देंगे, ठीक जल्द ही वीडियो देंगे, क्योंकि हमारा लक्ष्य है, हमारा एम है मेरे भाई आप जैसे गरीब स्टूडेंट्स को ठीक अच्छी तरह से शिक्षा एजुकेशन देने का। तो डोंट वरी, आपके बीच में हम ऐसे ही बने रहेंगे। तो आप इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए। बाकी के वीडियो में कल के बारे में थोड़ा और जो इससे हार्ड लेवल के क्वेश्चन हैं उनको हम उठाते हैं, तो आप ऐसे ही तैयारी में जुटे रहें। ठीक, ये बारह वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो पहले स्क्रीनशॉट कर लीजिए। चलिए स्क्रीनशॉट हो गया। तो बस आज के वीडियो में इतना ही मेरे भाई, आप लोग ऐसे प्यार बनाए रहें और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों तक शेयर कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, bye bye, love you, take care. घर पर रहें, तैयारी अच्छे से करते रहें।